ओमिक्रॉन का खतरा भारत में दिन पर दिन बढ़ता जा रहा है। हर रोज कहीं ना कहीं नए मामले सामने आते रहे हैं। दिल्ली में भी चार नए केस मिल चुके हैं। वहीं मंगलवार को महाराष्ट्र में आठ और व्यक्तियों की जांच रिपोर्ट में ओमिक्रॉन का संक्रमण होने की पुष्टि हुई है। इसके साथ ही भारत में ये संख्या अब इकसठ हो चुकी है। ऐसे में जानकारी के मुताबिक दिल्ली के स्वास्थ्य मंत्री सत्येंद्र जैन ने कहा है कि जिन छह लोगों की जाँच में अब तक कोरोना के नए वेरिएंट की जानकारी सामने आई है, वो सभी विदेश से लौटे थे। उन्हें इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट से लोकनायक जयप्रकाश नारायण अस्पताल में भेज दिया गया था। वहीं अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर जैन ने संवाददाताओं से कहा कि एक को छुट्टी दे दी जा चुकी है और पांच की हालत स्थिर है। अब तक महाराष्ट्र में सबसे ज्यादा अट्ठाईस मामले दर्ज किए गए हैं। इसके बाद राजस्थान में सत्रह मामले दर्ज हो चुके हैं। कर्नाटक में तीन अब तक ओमिक्रॉन के मामले मिल चुके हैं। गुजरात में चार, केरल में एक, आंध्र प्रदेश में एक, केंद्र शासित प्रदेशों में भी ओमिक्रॉन के एक मामला मिल चुका है। वहीं दिल्ली में छह, चंडीगढ़ में एक केस ओमिक्रॉन का मिल गया है। इसके साथ ही राज्य के स्वास्थ्य विभाग ने पुणे स्थित नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी द्वारा मंगलवार को जारी एक रिपोर्ट का हवाला देते हुए कहा कि महाराष्ट्र में ओमिक्रॉन के आठ नए मामले सामने आए हैं और इनमें से सात मुंबई से और एक वसई विरार से था। इनमें से किसी ने भी विदेश की यात्रा नहीं की थी। तो दिन पर दिन ओमिक्रॉन का खतरा भारत में बढ़ता जा रहा है, लेकिन डरने की जरूरत नहीं है, सावधान और सतर्क रहने की जरूरत है। सावधानी बरतने से ही ओमिक्रॉन को हम मात दे सकते हैं।